गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे गुंजन Class 4 का पाठ 5 हमारा तिरंगा झंडा की Book Exercise. हमारी पहली exercise है, दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो। हमें हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, इसमें से हमें शब्द चुनकर भरने हैं। क डैश रंग का अर्थ है बहादुरी। केसरिया केसरिया रंग का अर्थ है बहादुरी। ख डैश रंग हमारी पवित्रता को प्रकट करता है। सफेद रंग। ग प्रतिवर्ष डैश के दिन हमारे प्रधानमंत्री इस झंडे को लाल किले की प्राचीर पर फहराते हैं। 15 अगस्त, प्रतिवर्ष 15 अगस्त के दिन। घ डैश रंग का अर्थ है हरियाली और खुशहाली। हरे रंग का अर्थ है। अड़े तिरंगे के बीच एक डैश बना होता है। अशोक चक्र क्या बना होता है? अशोक चक्र। हमारी नेक्स्ट exercise है, पाठांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखो। झंडे के हरे रंग का अर्थ है हरियाली और खुशहाली। यह हरा रंग भारत के खेत खेत में बिखरता और हर मैदान में बरसता दिखाई देता है। हमारा देश किसानों का देश है, मेहनत करने वाले श्रमिकों का देश है। इस रंग में हमारी पंचवर्षीय योजनाओं की सफलता छिपी है। तो हमारा पहला प्रश्न है, हरा रंग कहाँ बिखरा है? उत्तर, हरा रंग भारत के खेतों और मैदानों में बिखरा है। प्रश्न दो, भारत किन किन का देश है? उत्तर, भारत किसानों और मेहनत करने वाले श्रमिकों का देश है। नेक्स्ट प्रश्न है, हरे रंग में क्या छिपा है? उत्तर, हरे रंग में पंचवर्षीय योजनाओं की सफलता छिपी है।
हमारी नेक्स्ट exercise है, सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाओ, मीन्स MCQs। हमारा पहला प्रश्न है, झंडा फहराते समय हम उसका सम्मान कैसे करते हैं? हमारे ऑप्शंस हैं, झंडा गान गाकर, खड़े होकर, ताली बजाकर या प्रतिज्ञा लेकर। सही उत्तर है खड़े होकर। नेक्स्ट प्रश्न है, झंडे के किस रंग में पंचवर्षीय योजनाओं की सफलता छिपी है? हमारे ऑप्शंस हैं हरे, केसरिया, सफेद या हरा सफेद। हमारा उत्तर है हरे। हमारी नेक्स्ट exercise है मूल्य परक प्रश्न। ये प्रश्न केवल हम डिस्कस करते हैं और आप इसे स्वयं करेंगे। हमारा प्रश्न है, देश की सेवा के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए? मीन्स हम अपने देश की सेवा कैसे कर सकते हैं? हम अपने देश की स्वच्छता की ओर ध्यान देकर, अच्छी शिक्षा प्रणाली की ओर ध्यान देकर हम अपने देश की सेवा कर सकते हैं और देश के प्रति भक्ति, एक दूसरे की मदद करना, गरीबों की सहायता करना, इस प्रकार से भी हम अपने देश की सेवा कर सकते हैं। यस, नेक्स्ट है bhasha gyan. पाठ से चुनकर निम्नलिखित वाक्यांशों और शब्दों के लिए एक-एक समानार्थक शब्द लिखो। जैसे केसर के रंग का केसरिया, पांच सालों की पंचवर्षीय, तीन रंगों का तिरंगा, आजादी, स्वतंत्रता, शपथ, प्रतिज्ञा, सूचक, प्रतीक। यस, नेक्स्ट है इन्हें पढ़ो और करो। विशेषण दिए हुए हैं, उनकी भाववाचक संज्ञा हमें बनानी है। बहादुर, बहादुरी, आजाद, आजादी, खुशहाल, खुशहाली, सफेद, सफेदी, स्वतंत्र, स्वतंत्रता, पवित्र, पवित्रता, महान, महानता, सफल, सफलता।
यस, हमारी नेक्स्ट exercise है कोष्ठक मीन्स ब्रैकेट में दिए गए विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाकर रिक्त स्थान भरो। कै सभी जीव जंतुओं पर डैश करो। दयालु का क्या बनाया भाववाचक संज्ञा? दया। सभी जीव जंतुओं पर दया करो। ख महात्मा गांधी ने हमें डैश का पाठ पढ़ाया। अहिंसक। तो अहिंसक की भाववाचक संज्ञा अहिंसा। महात्मा गांधी ने हमें अहिंसा का पाठ पढ़ाया। ग सब में डैश बांटो। प्यारा। प्यारा से हम बनाएँगे प्यार। सब में प्यार बांटो। घ राष्ट्रगान गाते समय चारों ओर डैश हो गई। शांत। शांत के भाववाचक संज्ञा शांति हो गई। डैश से ही हर व्यक्ति सफल होता है। परिश्रमी। परिश्रमी की भाववाचक संज्ञा परिश्रम। परिश्रम से ही हर व्यक्ति सफल होता है। यस, हमारी नेक्स्ट exercise है र के रूप। स्वर सहित र और स्वर रहित र शब्दों को यहाँ लिखो। स्वर सहित र, प्रतिज्ञा, सम्राट, प्रश्न, चक्र। अब हम करेंगे र जो ऊपर आता है स्वर रहित र, धर्म, कर्म, पर्व, गर्व। ये स्टूडेंट्स, तो ये थे हमारे पाठ 5 हमारा तिरंगा झंडा की Book Exercise. आप इसे एक बार फिर से रिवाइज कीजिएगा। Thank you.